Hello dear students, good morning, good evening all of you. KSR Academy Commerce Institute में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। हम बात कर रहे हैं TDS की, और TDS के प्रीवियस लेक्चर्स में हमने बहुत कुछ कवर किया था। हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था कि आप TDS का पेमेंट यानी कि चालान आप किस तरह से पे करते हैं और सीएसआई फाइल आप किस तरह से पोर्टल से डाउनलोड करते हैं। अब हम आगे बात करने वाले हैं tds return. TDS return के बारे में प्रीवियस में हमने बहुत कुछ कवर किया था कि tds return आपको कब file करना है, क्या नहीं है। लेकिन आज की इस क्लास में हम डिटेल में समझते हैं कि सर TDS के रिटर्न कितने टाइप्स के होते हैं, वो रिटर्न्स आपको कब file करना है, उसके अंदर कौन-कौन सी नॉर्मल जो डिटेल्स होती है वो किस तरह से प्रोवाइड की जाती है, वो आज हम इस लेक्चर के अंदर कवर करने वाले हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि TDS के रिटर्न आप किस तरह से file करते हैं, वो भी हम Practical क्लाइंट के डेटाबेस के आधार पर वहां पर कवर करने वाला है। TDS return मतलब क्या है सब? प्रीवियस में हमने देखा था कि जब आप किसी भी पर्सन का TDS डिडक्ट करते हो, किसी भी पर्सन का आप TDS डिडक्ट करते हो, उसका पेमेंट आपको करना होता है नेक्स्ट मंथ की सेवन डेज से पहले। ठीक है, नेक्स्ट मंथ की सेवन डेज से पहले आपको उसका पेमेंट करना होता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात कर रहे हैं जनवरी 2024, फरवरी 2024 एंड मार्च 2024, ये है आपका फाइनेंशियल ईयर 23-24। ये है सर आपका first quarter, sorry last fourth quarter है आपका, क्योंकि TDS के जो रिटर्न्स होते हैं वो क्वार्टरली file होते हैं। अब सर यहां पर आपने जिसका भी TDS का पेमेंट किया होगा वो पेमेंट आपने सेवन फेब 2024 से पहले आपने कर दिया होगा। अगर इसके अंदर आपने किसी पर्सन के दो सेक्शन में TDS आपने डिडक्ट किए हैं तो दो चालान आपने जनरेट किए हो, जो कि प्रीवियस में हमने देखा था कि आपके सेक्शन वाइज आपके चालान जनरेट होते हैं। इस सेक्शन के अंदर अगर आपने किसी दो पर्सन का TDS डिडक्ट किया होगा, जैसे फॉर एग्जांपल हम बात कर रहे हैं 194 से, इसमें आपने TDS डिडक्ट किया लेकिन इसमें कोई दो पर्सन थे, एक ये एक ये, एक पर्सन था ए और एक पर्सन था बी। यहां पर सर आपने फॉर एग्जांपल 194 जे उसके थ्रू आपने file किया, उसका भी अलग से चालान जनरेट किया, उसका भी एक पर्सन था सी और दूसरा पर्सन था डी। टोटल अमाउंट आपने एक चालान में पे किया, टोटल अमाउंट आपने एक चालान में पे किया। क्लियर हो गया आपको यहां तक। अब यहां पर सेम टू सेम फरवरी की अगर हम बात करें तो फरवरी के आपने पेमेंट किया होगा फेब सेवंथ मार्च 2024 से पहले। सेम टू सेम सिचुएशन अगर हम यहां पर मान लें, जैसी सिचुएशन ऊपर है आप उसी पर्सन को पेमेंट कर रहे हैं और सब कुछ ऊपर जैसा ही है, तो यहां पर भी आपके दो चालान जनरेट होंगे सर, चालान नंबर वन और चालान नंबर टू। चालान नंबर वन नाइनटी फोर सी का और उसमें उसमें भी एक पार्टी, बी पार्टी, सी और डी प्रोफेशनल में। इसी तरह से आपने मार्च का पेमेंट किया होगा 30 अप्रैल से पहले, 30 अप्रैल 2024, क्योंकि यहाँ पर लास्ट मंथ जब हम मार्च का कोई भी TDS डिडक्ट करते हैं उसके पेमेंट की जो ड्यू डेट होती है वो 30 अप्रैल तक होती है। तो यहाँ पर भी सर आपने दो चालान जनरेट किए, एक सेक्शन 194 सी के थ्रू किया और एक सेक्शन 194 जे के थ्रू किया। तो उसका भी आपने सेपरेट चालान जनरेट किया, इसका भी आपने सेपरेट चालान जनरेट किया, ठीक है। इसके अंदर भी आपकी फॉर एग्जांपल दो पार्टी है, ए और बी, इसके अंदर भी दो पार्टी है, सी और डी, इसका भी सेपरेट चालान, इसका भी आपने सेपरेट चालान। क्लियर हो गया। इस तरह से आपने पूरे क्वार्टर के जो तीन मंथ थे उसमें आपने TDS का पेमेंट किया। क्या किया सर? TDS का आपने पेमेंट किया। अब इस TDS का पेमेंट तो आपने कर दिया, फॉर एग्जांपल यहां पर पेमेंट किया, यहां किया, यहां किया, यहां किया, यहां किया, टोटल आपने सिक्स चालान जनरेट किए। चालान कैसे जनरेट करते हैं हमने प्रीवियस में देखा था कि आप पेमेंट किस तरह से करते हैं। इसी तरह से आपने सिक्स चालान जनरेट कर दिया और सिक्स चालान का आपने अपनी जो टाइम था उस टाइम के आधार पर आपने पेमेंट कर दिया। क्लियर हो गया। अब क्या है सर, अब सामने वालों को उसका रिफंड या उसके 26 AS में आपको कैसे दिखने को मिलेगा? जब हम यहां पर अपने TDS return के अंदर हम डिटेल शो करेंगे। अब बात आती है सर TDS return की। तो TDS return का मतलब क्या होता है कि आपने जो भी चालान वाइज पेमेंट किया है, अब चालान नंबर वन अगर हम बात करें, चालान नंबर वन था सर 194 सी। अब उसमें आपकी कितने पार्टीज थी सर? एक पार्टी और दो पार्टी। कौन सी डेट की थी? फॉर एग्जाम्पल ये थी फॉर एग्जाम्पल जनवरी मंथ की। तो इसमें जो दो पार्टी की डिटेल्स है, ये पार्टी की डिटेल्स आपके इस रिटर्न के अंदर आपको देनी है, इस रिटर्न के अंदर आपको देनी है। दूसरा आपने चालान फॉर एग्जांपल 194 जे, उसके अंदर भी दो पार्टी, तो दो पार्टी की पूरी डिटेल दीजिए। तीसरा चालान आपने जनरेट किया 194 सी फेब मंथ का, उसमें भी आपके दो पार्टी की डिटेल, जितनी भी पार्टी की डिटेल्स है वो सभी दीजिए। फोर्थ आपने किया था सर 194 जे में, उसकी भी फाइव और सिक्स। इसी तरह से सिक्स जो भी आपने इनवॉइस जनरेट किए थे उनकी पूरी डिटेल देनी है। क्या देनी है? पूरी डिटेल कि आपने ये जो 300 फॉर एग्जांपल 300 रुपीस का पेमेंट किया, इस 300 रुपीस का पेमेंट आपने किस किस पर्सन का TDS डिडक्ट किया था जिसका आपने पेमेंट किया हुआ, तो उसकी पूरी डिटेल्स TDS return में दी जाती है। कहां दी जाती है? रिटर्न में। और ये रिटर्न कब फाइल होते हैं? क्वार्टरली। कब फाइल होते हैं? क्वार्टरली। अगर हम फर्स्ट क्वार्टर की बात करें तो फर्स्ट क्वार्टर होता है सर अप्रैल से लेकर जून, जिसकी ड्यू डेट होती है इकतीस जुलाई। अगर हम बात करते हैं सेकंड की, जुलाई से लेके सितंबर, उसकी डेट होती है सर इकतीस अक्टूबर।
थर्ड क्वार्टर अक्टूबर से लेके दिसंबर उसकी होती है सर 31 जनवरी। और फोर्थ क्वार्टर होता है सर हमारा जनवरी से लेके मार्च, उसकी होती है thirty first March, sorry मई, थर्टी फर्स्ट मई तक आप लास्ट क्वार्टर का return file कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम ये देखने वाले हैं कि सर TDS के रिटर्न कितने टाइप्स के, जैसे Income Tax के अंदर आईटीआर 1 से लेके आईटीआर 6 है, आईटीआर 1 के अंदर सैलरी की इनकम आती है, अदर सोर्सेज की इनकम आती है, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम आती है। इसी तरह से TDS के भी रिटर्न है अलग-अलग सेक्शन के आधार पर, वो कौन-कौन से रिटर्न है वो हम यहाँ पर देखते हैं। TDS return form, TDS return form, TDS tax deducted at source and advance tax deducted from individual's income before the amount is paid credited to the receiver accounts. TDS in the amount of tax paid deduct from the amount against payment of the specified income tax act. Okay. TDS deductor और TCS collector must submit a TDS return every quarter. इनको क्या करना होता है सर, TDS का रिटर्न आपको सबमिट करना होता है। This TDS return can be submitted in various form depending on the certain conditions. अलग-अलग फॉर्म्स होते हैं कंडीशंस के आधार पर। This guide is comprehensive sources that consist of all must note TDS return. सबसे पहला आता है सर फॉर्म 24Q. 24Q एक TDS का रिटर्न होता है। The quarterly statement of tax deducted source TDS from salary. अगर आप किसी सैलरीड पर्सन, किसी सैलरी का आप TDS डिडक्ट कर रहे हो, फॉर एग्जांपल अगर हम बात कर रहे हैं जनवरी मंथ में, फरवरी मंथ में और मार्च मंथ में आपने सेक्शन 192 के थ्रू सैलरी का TDS डिडक्ट किया। अब सैलरी का TDS अभी हमने कवर नहीं किया हुआ है, हम आने वाले लेक्चर्स में आएगा। अगर आपने सैलरी का TDS डिडक्ट किया है तो उसके लिए जो TDS का फॉर्म है, उसके लिए जो TDS का फॉर्म है वो TDS का फॉर्म है आपका 24Q। सैलरी की जो डिटेल्स दी जाती है, सैलरी पर्सन का अगर आपने TDS डिडक्ट किया है तो उसकी डिटेल्स देने के लिए आपके पास में फॉर्म है 24Q। ये सिर्फ और सिर्फ सैलरी पर्सन के लिए ही होता है। क्लियर हो गया आपको यहाँ पे। चलिए सेकंड आता है 26Q। 26Q the quarterly statement for tax deducted source in respect of all payment except salary. Sir आपने जितने भी सेक्शन प्रीवियस क्लासेस में कवर किए हैं वो सभी सेक्शन एक्सेप्ट सैलरी, सैलरी का तो यहां पर आ गया सर 24Q, इसको छोड़ के बाकी, सॉरी सैलरी को छोड़ के बाकी जितने भी सेक्शन है, payment to resident, payment to resident Indian person को अगर आप किसी भी अदर सेक्शन के थ्रू आप TDS डिडक्ट कर रहे हो, उनका जो रिटर्न्स होगा वो रिटर्न होगा 26Q। तो नॉर्मली यहां पर दो रिटर्न्स होते हैं, 24Q और 26Q। अगर आप सैलरी का TDS डिडक्ट कर रहे हो तो 24Q के अंदर आपको डिटेल्स देनी है, और अगर आप अदर देन सैलरी का TDS डिडक्ट कर रहे हो और इंडियन रेजिडेंट को अगर आप पेमेंट कर रहे हो तो 26Q आपको file करना है। नेक्स्ट रिटर्न आता है 27Q, quarterly statement of deduction of tax from interest, dividend, other sum payable to non resident और फॉरेन कंपनीज।
ये जो रिटर्न है ये कि अगर आप other foreign companies, foreign companies या नॉन रेजिडेंट पर्सन को अगर आप पेमेंट कर रहे हो और उस पर अगर आप TDS डिडक्ट कर रहे हो तो उसके लिए आपको 27 क्यू फॉर्म फाइल करना है। बहुत ही रेयर केस में सर आपके पास में ये आएगा, लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है कि 27 Q. 26 Q B, 26 Q ये है उसका payment party की statement of tax deducted against payment made to immovable property. Immovable property का मतलब सर अगर आपने, अगर आपने फॉर एग्जांपल 60 लाख की कोई प्रॉपर्टी परचेज की, 60 लाख की आपने कोई प्रॉपर्टी परचेज की, उस पर आपको 1% TDS डिडक्ट करना था। ये हमने प्रीवियस क्लासेस में देखा था। अगर आप इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज करते हैं तो आपको 1% TDS डिडक्ट करना है। तो 60,000 रुपीज का आपने यहाँ पे क्या किया सर, TDS डिडक्ट किया। क्या किया, TDS. अब ये TDS इसको डिपॉजिट करना और डिटेल भी प्रोवाइड करनी है, तो उसके लिए कौन सा फॉर्म होता है, 26QB। यहां पर 10 नंबर की जरूरत नहीं पड़ती, वो हम आगे देखेंगे ये फॉर्म कैसे फाइल होता है। उसके लिए 10 नंबर की जरूरत नहीं होती है, ये सिर्फ और सिर्फ आपके पेन पर काम हो जाता है, यानी कि आपके पास में पेन है, इसी पेन से आप अपना ये 26QB return आप फाइल कर पाओगे। क्लियर हो गया? चलिए 26QC, 26QC, it is a challan cum statement of deduction of tax under section 194 IB against the tax deducted on the rent of the property. ये बात कर रहे हैं, एक था सर 194 आई, ये जो था कि 2,40,000 से ज्यादा का अगर आपका रेंट है तो आपको 10% के हिसाब से TDS डिडक्ट करना, 10% है जो भी रेट था, अभी थोड़ा माइंड से स्किप हो रहा है। 2,40,000 रुपीज से ज्यादा अगर आपका है तो आपको TDS डिडक्ट करना है। कितना है वो हम देख लेते हैं, 194 आई, हाँ 10% है, ठीक है। तो 10% से आपको क्या करना था सर, ये TDS डिडक्ट करना था। तो यहां पर ये वाला जो था ये आता है सर 26Q के अंदर, ये जो फॉर्म फाइल होता है ये 26Q आता है। लेकिन यहां पर जो बात करें 26QC में, ये बात कर रेंट, अगर रेंट आप 50,000 रुपीज से ज्यादा पे करते हो, 50,000 रुपीज से ज्यादा अगर आप पे करते हो तो आपको ये TDS डिडक्ट करना, चाहे आप इंडिविजुअल पर्सन हो, चाहे आप एचयूएफ है, चाहे आपके ऊपर TDS डिडक्ट करने की लाइबिलिटी है या नहीं है, लेकिन फिर भी आपको फाइल करना है और साल में एक बार आपको TDS डिडक्ट करना है लास्ट में और उस पर आपका TDS रिटर्न। तो इसके लिए कौन सा फॉर्म है, 26QC फॉर्म है। क्लियर हो गया आपको यहां तक? चलिए लास्ट है 27EQ, quarter statement collection of tax at the source. TCS अगर आप किसी पर्सन से कलेक्ट करते हो, TCS जो हमने देखा था प्रीवियस में, ये वाला जो TCS, alcoholic liquor, tendu leaves, timber, scrap, parking toll, sales of motor vehicle, tent, ये वाला जो इसके लिए जो फॉर्म है, ये फॉर्म है सर आपका 27 EQ। तो 27 EQ आपका TCS का फॉर्म है। अगर आप किसी से TCS कलेक्ट कर रहे हो तो उसकी डिटेल्स आपको 27 EQ में देनी है। तो हमारे लिए जो मेजर TDS के जो रिटर्न है, जो ज्यादा यूजेबल है, जो ज्यादा यूज में आते हैं, वो आता है सर 24Q, 26Q, और अगर कभी-कभी अगर साल में एक आध बार कहीं आ जाता है तो ये आ जाता है 26QB, 26QB। तो ये तीन रिटर्न्स हम नॉर्मली अच्छी तरह से डिटेल्स में कवर करेंगे। 27EQ को भी हम देखेंगे कि ये रिटर्न्स भी किस तरह से फाइल होता है। क्लियर हो गया आपको यहां तक? आपसे ये जो रिटर्न्स फाइल होता है, ये जो रिटर्न्स फाइल होता है उसकी क्या होती है, यूटिलिटी होती है। क्या होती है? यूटिलिटी। यूटिलिटी का मतलब होता है एक फॉर्म होता है। फॉर्म के अंदर जो स्पेसिफाइड जो डिटेल्स होती है वो डिटेल्स हमको इस फॉर्म के अंदर प्रोवाइड करनी होती है। क्या करनी होती है? प्रोवाइड करनी होती है। तो वो फॉर्म, वो यूटिलिटी आप ऑनलाइन यानी कि डाउनलोड आप कैसे करोगे पोर्टल से, वो हम नेक्स्ट क्लासेस में कवर करेंगे। तो अब आपको यहां तक समझ में आ गया कि TDS के रिटर्न कौन-कौन से होते हैं और TDS, आप सॉरी, आपके, अ, रिटर्न्स आपको कब फाइल करना है। अगर आप लेट रिटर्न फाइल करते हैं तो हमने प्रीवियस में देखा था टू हंड्रेड रुपीज पर डे के हिसाब से आपको पेनल्टी लगेगी। टू हंड्रेड रुपीज पर डे जो भी आपकी ड्यू डेट से रिटर्न फाइल करने की, उसके पहले अगर आप फाइल कर दोगे इट्स ओके, अगर आप नहीं करोगे तो आपको टू हंड्रेड रुपीज पर डे के हिसाब से आपको पेनल्टी लगेगी, वो आपको पे करनी होगी तो ही आपका रिटर्न फाइल होगा। क्लियर हो गया आपको यहाँ तक? तो आज के लेक्चर्स में हमने बात की TDS return. नेक्स्ट लेक्चर्स में देखेंगे कि उसकी यूटिलिटी, जो कि TDS return filing की जो यूटिलिटी है, उस यूटिलिटी को आप पोर्टल से किस तरह से डाउनलोड करते हो, वो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।